प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज बेंगलुरु में शुक्रवार को एक सौ सातवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए दुनिया के वैज्ञानिकों को प्रयोगशालाओं में प्लास्टिक का विकल्प खोजना होगा। खेती के विकास के साथ साथ पर्यावरण के अनुकूल ऊर्जा के उत्पादन पर बल देने की जरूरत है। इस पांच दिवसीय आयोजन में दो नोबेल पुरस्कार विजेताओं के अलावा दुनिया भर के पंद्रह हजार विशेषज्ञ शामिल होंगे। साइंस कांग्रेस में हर साल किसी समस्या पर विमर्श और समाधान खोजने की कोशिश की जाती है। इस बार की थीम कृषि विकास रखी गई है। मोदी ने कहा कि बीते पांच सालों में ग्रामीण विकास को लोगों ने महसूस किया है। स्वच्छ भारत से आयुष्मान तक भारत की सबसे बड़ी योजनाओं को दुनिया में सराहा जा रहा है। इसका कारण साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। देश के छह करोड़ किसानों को पी एम किसान योजना की राशि ट्रांसफर कर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। गांवों तक बिजली और अन्य विकास कार्य पहुंच रहे हैं। यह सब टेक्नोलॉजी से ही संभव हुआ है। आज गांव में सड़कें समय पर पूरी हो रही हैं। गरीबों के लिए दो करोड़ से ज्यादा समय पर तैयार हुए गए हैं। जियो टेकिंग के कारण प्रोसेस गति तेज हो गई है। समय पर काम पूरा होने के साथ शिकायतें खत्म हो रही है। टेक्नोलॉजी के कारण आज किसान सीधे बाजार से लेन देन कर रहे हैं। आज किसानों को खेती मौसम से संबंधित हर जरूरी जानकारी मिल रही है। ग्रामीण क्षेत्र में हमें टेक्नोलॉजी को और भी मजबूत बनाना है। आप सभी को यह भी जानकारी है कि ग्रामीण क्षेत्र में हर घर में जल पहुंचाने के लिए जल जीवन मिशन शुरू किया गया है। आपका दायित्व है कि पानी को रिसाइकल करने के लिए सस्ती टेक्नोलॉजी जैसे इस्तेमाल करें। सप्लाई चेन में जो नुकसान होता है उसे रोकने के लिए टेक्नोलॉजी बहुत जरूरी है। हमें मध्यम और लघु उद्योगों को भी मजबूत करना है। देश ने सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति का संकल्प लिया है ताकि हमारे पशु, मछलियों और मिट्टी को बचाया जा सके। लेकिन प्लास्टिक का विकल्प तो आपको ही खोजना होगा। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट से मेटल निकालने के लिए भी नई तकनीकी की जरूरत है। आप जो समाधान देंगे उसे हम बाजार में उतार पाएंगे, जिसे मध्यम और लघु उद्योगों का विकास होगा। फसलों के अवशेष और घरों से निकलने वाला कचरा भी प्रदूषण के लिए जिम्मेदार है। इसको वेल्थ में बदलने के लिए हमें मेहनत करनी होगी। दो हज़ार बीस तक कच्चे तेल का आयात कम करने का लक्ष्य है। इसके लिए विकल्प हमें तलाशने होंगे। आपका यही सब योगदान देश को पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने में मदद करेगा। ग्रामीण विकास में टेक्नोलॉजी के उपयोग को हमें व्यापक बनाना है। आने वाला दशक भारत में साइंस और टेक्नोलॉजी आधारित गवर्नेंस के लिए अच्छा समय होने वाला है। दो हज़ार पच्चीस तक भारत ऊर्जा और बायोफ्यूल का सबसे बड़ा सप्लायर और हब होगा। भारत के विकास का एक लंबा रोड मैप तैयार किया जाएगा।
तकनीक तेज और सामान्य विकास के बीच में समानता बनाए रखती है। जब मानव और तकनीक का मिलान होता है तो नए आविष्कार होते हैं। अंतरिक्ष अनुसंधान में हमारी सफलता अब समुद्र विज्ञान के क्षेत्र में भी नजर आना चाहिए। हमें समुद्र में मौजूद जल, ऊर्जा, भोजन और खनिज का दोहन करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि मुझे यह जानकर खुशी हुई है कि नवाचार में भारत की रैंक सुधर कर बावन हो गई है। हमारी योजनाओं ने पांच साल में पिछले पचास साल की तुलना में ज्यादा बिजनेस इंक्यूबेटर के बनाए हैं। मैं अपने वैज्ञानिकों को इन उपलब्धियों के लिए बधाई देता हूं।
Research and development का एक ऐसा इकोसिस्टम इस शहर ने विकसित किया है जिससे जुड़ना हर युवा साइंटिस्ट, हर इनोवेटर, हर इंजीनियर का सपना होता है। लेकिन इस सपने का आधार क्या सिर्फ अपनी प्रगति है, अपना कैरियर है? जी नहीं, ये सपना जुड़ा हुआ है देश के लिए कुछ दिखाने की भावना से, अपनी अचीवमेंट को देश की अचीवमेंट बनाने से। And hence when we start year twenty twenty with positivity and optimism of science and technology driven development, we take one more step in fulfilling our dream. Friends, I have been told that India has gone up to third position globally in the number of peer-reviewed science and engineering publications. It is also growing at a rate of about ten percent compared to around four percent, which is the global average. I am also happy to learn that India's ranking has improved in the Innovation Index to fifty-two. Our programs have created more technology business indicators, in incubators in the last five years than in the previous fifty years. I congratulate our scientists for these achievements. Friends, the growth story of India depends on its success in the science and technology sector.
There is a need to transform the landscape of Indian science, technology and innovation. My motto for the young scientists is, this country is innovate, patent, produce and prosper. These four steps will lead our country towards faster development. If we innovate, we will patent, and that in turn we will make our production smoother. And when we take these products to the people of our country, I'm sure they will prosper. Innovation for the people and by the people is the direction of our new India. Friends, New India को टेक्नोलॉजी भी चाहिए और लॉजिकल टेम्परामेंट भी, ताकि हमारे सामाजिक और आर्थिक जीवन के विकास को हम नई दिशा दे सकें। मेरा ये हमेशा से मत रहा है कि भारत के समाज को जोड़ने का काम, अवसरों की समानता लाने में साइंस और टेक्नोलॉजी की बड़ी भूमिका है। अब जैसे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के विकास ने भारत में ही बन रहे सस्ते स्मार्टफोन और सस्ते डेटा ने एक बहुत बड़ी प्रिविलेज को खत्म किया है। इससे आज सामान्य से सामान्य नागरिक को भी विश्वास हुआ है कि वो अलग नहीं, वो भी सीधा सरकार से कनेक्टेड है, उसकी आवाज सीधे सरकार तक पहुंच रही है। ऐसे ही परिवर्तनों को हमें और प्रोत्साहित करना है। साथियों, आज देश में गवर्नेंस के लिए जितने बड़े पैमाने पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है, उतना पहले कभी नहीं हुआ। कल ही हमारी सरकार ने, मेरा तुमकुर में कार्यक्रम था, देश के छह करोड़ किसानों को एक साथ पी एम किसान सम्मान निधि का पैसा ट्रांसफर करके एक रिकॉर्ड कायम किया है।
ये सब कैसे हुआ? ये संभव कैसे होता है? क्योंकि आधार एनेबल्ड टेक्नोलॉजी की मदद से ये काम आसान होता है। साथियों, अगर देश के हर गांव तक, गरीब परिवार तक शौचालय पहुंचा है, बिजली पहुंची है, तो ये टेक्नोलॉजी के कारण ही संभव हो पाया है। ये टेक्नोलॉजी ही है जिसके कारण सरकार उन आठ करोड़ गरीब बहनों की पहचान कर पाई जिनका जीवन लकड़ी के धुएं में बर्बाद हो रहा था। टेक्नोलॉजी के उपयोग से लाभार्थी की पहचान तो हुई ही, साथ ही नए डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर कहां और कितने बनने हैं ये भी हम बहुत ही कम समय में तय कर पाए। आज गांव में सड़कें समय पर पूरी हो रही हैं। गरीबों के लिए दो करोड़ से ज्यादा मकान अगर समय पर तैयार हो पाए हैं तो इसके पीछे टेक्नोलॉजी की ताकत है। जियो टैगिंग और डेटा साइंस का उपयोग होने से अब प्रोजेक्ट्स की गति और तेज हुई है। रियल टाइम मॉनिटरिंग की व्यवस्था से योजना और लाभार्थी के बीच का गैप अब खत्म होने लगा है। समय पर काम पूरा होने से कॉस्ट ओवररन और अधूरे प्रोजेक्ट को ही पास करने की जो शिकायत आती थी वो भी अब खत्म हो रही है। Friends, we are continuing our efforts to ensure the ease of doing science and effectively using information technology to reduce red tape. Today, farmers are able to sell their products directly to the market without being at the mercy of the middleman. Digital technology, e-commerce, internet banking and mobile banking services are assisting rural population significantly. Today, farmers are getting the required information about the weather and forecast at their fingertips through many e-governance initiatives. साथियों, भारत के विकास में, विशेष तौर पर ग्रामीण विकास में टेक्नोलॉजी की उपयोगिता को हमें और व्यापक बनाना है। आने वाला दशक भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी आधारित गवर्नेंस के लिए एक डिसाइसिव समय होने वाला है। विशेष तौर पर कॉस्ट इफेक्टिव एग्रीकल्चर और फार्म टू कंज्यूमर के बीच के सप्लाई चेन नेटवर्क को लेकर अभूतपूर्व संभावनाएं टेक्नोलॉजी लाने वाली है। इसका सीधा लाभ गांव को होने वाला है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को होने वाला है। आप सभी को ये भी जानकारी है कि भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में हर घर जल पहुंचाने के लिए एक बहुत बड़ा अभियान जल जीवन मिशन शुरू किया गया है। इस अभियान की ताकत भी टेक्नोलॉजी है। अब यह आपका दायित्व है कि पानी की रिसाइकलिंग और रीयूज के लिए प्रभावी और सस्ती टेक्नोलॉजी कैसे विकसित करें। एक प्रकार से वाटर गवर्नेंस आपके लिए एक नया फ्रंटियर है। घर के भीतर से निकलने वाले पानी को खेतों में सिंचाई के लिए उपयोग कर पाए, इसके लिए सस्ता और प्रभावी समाधान आपको तैयार करना है। हमें ऐसे बीज भी तैयार करने होंगे जो पोषण से भी भरपूर हो और पानी का उपयोग कम करें। देश भर में जो सॉइल हेल्थ कार्ड दिए गए हैं, उस डेटा का उपयोग रोजाना की खेतीबाड़ी के काम में कैसे हो, इस पर भी नए से नए सिरे से विचार करना होगा।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।